CM की विधान सभाशेत्र में अवैद अतिक्रमणों की बाड़ दुर्गापुरा रोड़ पर अवैद थड़ी ठेलों का जमावड़ा मुख्य मत्री भजनलाल शर्मा की विधान सभाशेत्र सागानेर एवं ग्रेटर नगर निगम वाड़ पिच्ची आसी में अवैद अतिक्रमणों की बाड़ सी आ गई है वहीं मुख्य मार्क पर गायों, सांडो, श्वानों, आदी मवेशियों का जमावड़ा लगा रहता है इन्ही के नस्दीक डीमाट के तिराहे पर कबुत्रों का चुगा बेचने वालों ने डेरा जमा रखा है इसी वजह से इस्थानिय निवासियों, रहगीरों एवं वहान चालकों को आए दिन यातायात जाम और सड़क दुरगटनाओं जैसी परिशानियों का सामना करना पड़ता है मवेशी रखे जाते हैं मकान में बने अवैद रूप से बाड़ों में मवेशीयों को दिन में छोड़ दिया जाता है खुली सड़क पर नगर निगम कारवाई को लेकर गंभीर नहीं इन में से अधिकतर मवेशी पासी इस्तित, SMS कॉलोनी ब्लॉग भी के कुछ मकानों में अवैद रूप से संचालित बाड़ों में रखी जाती है जिन्हें दिन में खुले में सड़क के बीचो बीच खुला छोड़ दिया जाता है निगम की गाड़ी कभी कबार इन अवैद थड़ी ठेलो और मवेशीयों को हटाने पकड़ने आती भी है तो इनके मालिकों को निगम कर्मी पहले ही मोबाइल फोन पर सूचना प्रदान कर देते हैं जिस पर मवेशीयों वैध थड़ी ठेलो के मालिक इन्हें कॉलने के अंदर खाली पड़े मकानों प्लोट्स में भेज दिया जाता है और निगम की गाड़ी बेरंग लॉट जाती है वहीं ग्रेटर नगर निगम की मेयर सौमया गूजर का कहना है कि अगर शेत्र से सम्मंदित कोई शिकायत आएगी तो कारवाई की जाएगी बहराल मुखे 100 फीट सडक पर ही अवैद रूप से मवेशियों को चारा खिलाने बेजने का अवैद धन्दा चालू है जबकि यहां से महज 200 मीटर की दूरी पर ग्रेटर नगर निगम का मालसुरोवर कारालय इस्थित है सामने ही वार्ट 85 का पारशत कारालय इस्थित है और निगम के अनेका नेक जिम्यदार अधिकारी तरमचारी इस घटना करम को रोजाना देखते हुए भी अंदेखा कर यहां से गुज़र जाते हैं खासखबर.com के लिए कैमरमेन सुरेश तान्या के साथ दिनेश तोमर की रिपोर्ट